Hello everyone, this is Jatin Malhotra and welcome to Malhotra hair replacement. आज की वीडियो का टॉपिक है कि अगर आप clipping hair patch use करते हैं तो जिस एरिया में आपका clip लगा होता है उस एरिया से आपके नेचुरल बाल टूटने के चांसेस हैं। तो बिल्कुल इसमें आपके नेचुरल बाल टूटने के चांसेस हैं अगर आपको clip कैसे यूज़ करते हैं उसकी सही नॉलेज नहीं है। तो होता क्या है clipping hair patch में बहुत लोग क्या गलती करते हैं, clip को बहुत ज़्यादा टाइट लगाते हैं। वो ये सोचते हैं कि अगर हम clip को ज़्यादा टाइट लगाएंगे तो हमें ग्रिप ज़्यादा बेटर मिलेगी, लेकिन इससे जो आपके अपने नेचुरल बाल हैं उसका डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। दो दो तीन तीन करके आपके अपने बाल नेचुरल बाल टूटेंगे तो वो छः महीने साल भर में आपके उस एरिया से बाल खाली हो जाएंगे। तो इसमें आपने करना क्या है, आपने बहुत ज़्यादा टाइट नहीं लगाना clip को। अगर आपको clip का खिंचाव लगता है या बहुत ज़्यादा टाइट लगता है तो आप एक बार उसको खोल के फिर उस जगह पे फिर से बंद कर लें तो वो थोड़ा खिंचाव आपका कम हो जाएगा। बाकी जिसमें दूसरी गलती लोग क्या करते हैं कि कभी-कभी क्या होता है, clip जो है वो बाल दूर से पकड़ लेता है तो उसमें बाल खिंचता है, तो आप एक बार फिर से उसको खोल के फिर से बंद कर लें तो वो दूर वाला बाल है वो छूट जाएगा और आपका clip आपको कंफर्टेबल फील होगा। अगर आपको clip ज़्यादा खिंचाव लग रहा है उसमें तो आपने यही चीज़ करनी है कि आपको clip खोल के दोबारा उस जगह पे बंद कर लेना है। अब इसमें अगली चीज़ क्या होती है कि बहुत लोग clip hair patch लगा के सो जाते हैं। तो आपने clip hair patch में सोना बिल्कुल नहीं है। आप इमरजेंसी में बाय चांस, जैसे बहुत लोग होते हैं फ्लाइट में ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं, तो उसमें तो आप सो सकते हैं, लेकिन प्रॉपर बेड पे आपने रात को सोते टाइम, क्योंकि ध्यान तो रहता नहीं है उसमें, आप करवट लेते हैं या कुछ भी, तो उसमें आपका रगड़ खाता है, तो उस एरिया से आपके बाल टूट जाएंगे। तीसरी इसमें लोग गलती क्या करते हैं कि clip के साथ 90% केसेस में तो clip के साथ आगे टेप यूज़ होती है। बहुत कम ही केसेस होते हैं जिसमें आगे बाल अच्छे बचे होते हैं कि उसमें clip फंस जाए। तो जो टेप वाला केस है उसमें बहुत लोग क्या करते हैं, आगे जो टेप का पीस है बहुत छोटा टुकड़ा लगाते हैं, तो उससे प्रेशर जो है वो clip पे ही रहता है। आपने क्या करना है, आगे आपने पूरी अच्छे से टेपिंग करनी है इस एरिया में, आपका जो फ्रंटल एरिया है उसमें आपने पूरी अच्छे से टेपिंग करनी है ताकि आपका मेन सपोर्ट जो है वो टेप का रहे और जो आपका clip का प्रेशर है वो रिड्यूस हो जाए। तो उससे भी आपको ग्रिप भी अच्छी फील होगी और आपके अपने नेचुरल बाल भी प्रोटेक्टेड रहेंगे। और जो क्लाइंट्स चार clip में यूज़ कर रहे हैं जिनका आगे भी clip है, तो वैसे तो ज़्यादातर होता नहीं है, लेकिन अगर बाय चांस अगर आपका टेम्पल एरिया खाली है, जैसे आगे आपका clip है और उसके साइड का पोर्शन आपका खाली है, तो वहाँ पर आप दो छोटे टेप के पीसेस लगा सकते हैं ताकि आपका सपोर्ट इंक्रीज हो जाए। बाकी इसमें यही दो तीन चीज़ें हैं, अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हैं तो वैसे दिक्कत आएगी नहीं। लॉन्ग टर्म में तीन चार पाँच साल में अगर आपका बाय चांस वो एरिया खाली हो जाता है तो उसमें हम clip की पोजीशन फिर चेंज भी कर सकते हैं आगे जाके, या आपको एक बड़ा साइज़ भी लगाना पड़ सकता है। सो, यही थी आज की वीडियो। मेरा इस चैनल पे वीडियो बनाने का पर्पस सिर्फ ये नहीं है कि मैं आपको बोलूं कि आप मेरे पास आके patch लगवा लें। आप इंडिया के किसी भी कोने से patch लगवाएं, लेकिन आपको अपनी खुद की नॉलेज भी होनी चाहिए, क्योंकि अगर कोई आपको बंदा बोलता है कि आप patch लगवा लो clip में और जैसे मर्जी उसको यूज़ करो, आपके अपने बाल नहीं टूटेंगे, तो वो सिर्फ अपना patch बेचने के लिए बोल रहा है आपको। तो इसलिए आपको अपनी खुद की नॉलेज होनी चाहिए। सो, यही थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.